नमस्कार दोस्तों, सभी मित्रों का फिर से हमारे YouTube channel Dksaini Study Point में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आप सबकी कमेंटों का जवाब भी इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। मैंने जो वीडियो बनाया था उनके ऊपर जितने भी कमेंट आए थी, मेन मेन कमेंट मैंने यहाँ पर ले ली है, जो ज़्यादातर यहाँ पर पूछे जा रहे हैं सवाल, उसकी बात भी करेंगे। साथ में दोस्तों जो अपडेट आई है PTT की वेबसाइट के ऊपर, उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर आपको बिल्कुल सरल तरीके से समझाने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। तो दोस्तों PTT 2024 की नई अपडेट यहाँ पर आ चुकी है। PTT की खुशखबरी आप सभी के लिए है, आप तैयार हो जाइए। डेट यहाँ पर घोषित हो गई है, आपको दोबारा से कॉलेजों का अलॉटमेंट जारी किया जाएगा। कितनी सीटों पर कॉलेजों का अलॉटमेंट होगा, तो यहाँ पर टोटल 7438 सीटें अभी भी खाली हैं। इन सभी सीटों पर कॉलेजों का अलॉटमेंट यहाँ पर होने वाला है। तो दोस्तों अब की बार जो PTT second counselling हुई थी उसके बाद में वेटिंग लिस्ट यहाँ पर जारी हुई है। पहली वेटिंग लिस्ट भी आ गई है और दूसरी वेटिंग लिस्ट भी आ गई है। उनमें जिन भी विद्यार्थियों को कॉलेज नहीं मिला है तो वो तैयार हो जाइए, उनको यहाँ पर थर्ड लिस्ट जो वेटिंग लिस्ट जारी होने वाली है, तीसरी वेटिंग लिस्ट, इसके दौरान जो है उनको कॉलेज मिल सकता है। तो दोस्तों ये जो रिजल्ट आएगा कितनी तारीख को आने वाला है, ये वाली लिस्ट वो मैं इसमें बताने जा रहा हूँ। तो 5 लिस्ट अब तक टोटल आ चुकी हैं। यदि हम रिजल्ट की बात करें तो टोटल 5 रिजल्ट आ चुके हैं। छठे नंबर का जो रिजल्ट है वो यहाँ पर आने वाला है, जिसको तीसरी वेटिंग लिस्ट के नाम से हम यहाँ पर कहेंगे। तो दोस्तों तीसरी काउंसलिंग अब की बार नहीं हो रही है, मैं आपको यहाँ पर बता भी देता हूँ। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके बारे में मैंने ऑलरेडी जो है वीडियो बना दिया था। यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, पहली बार ही हमारी वीडियो को देख रहे हैं, या फिर हमारी वीडियो को तो आप रोज़ाना देखते हैं लेकिन हमारे चैनल से आप अभी तक जुड़ नहीं पाए हैं, तो बिल्कुल फ्री में आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आपको कुछ भी नहीं करना है, वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब का बटन है उसको दबाना है, साथ में जो घंटे का बटन आएगा नोटिफिकेशन बेल, उसको ऑन कर लेना है ताकि नई वीडियो की सूचना आपको तुरंत प्राप्त हो सके। क्योंकि दोस्तों जैसे रिजल्ट आएगा तो मैं वीडियो बनाकर आपको बताऊंगा, तुरंत आप रिजल्ट वहां पर निकाल सकते हो। इसलिए दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना। तो यहां पर देखिए PTT 2 वर्षीय बीएड में 1293 सीटें खाली हैं। उसके बाद में दोस्तों यदि आप इसको वीडियो को रोककर स्क्रीनशॉट लोगे तो आप इसको पढ़ भी सकते हैं। वैसे मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर 1293 सीट तो यहाँ पर 2 वर्षीय जो बीएड है उसके अंदर यहाँ पर सीटें खाली हैं, और बीए बीएड में 1362 सीट खाली हैं, और बीएससी बीएड में कितनी सीटें खाली हैं, 4783 सीट खाली है टोटल। यदि दोस्तों हम इनको जोड़ें तो यहाँ पर 7438 सीटें जो है फ़िलहाल खाली है, और 7438 सीटों पर जो रिजल्ट है वो घोषित होने वाला है कितनी तारीख को, यहाँ पर देखिए PTT की वेबसाइट पे। तो दोस्तों PTT की वेबसाइट पर हम आ चुके हैं और कॉलेजों का अलॉटमेंट कितनी तारीख को होने वाला है ये आप यहाँ पर देखिए। तो दोस्तों लाइक ज़रूर कर दीजिए वीडियो को यदि आपने लाइक नहीं किया तो। देखिए यहाँ पर आ चुकी है ये अपडेट दोस्तों यहाँ पर आ चुकी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं।
महत्वपूर्ण सूचना करके यहाँ पर द्वितीय काउंसलिंग के बाद में कोई भी काउंसलिंग यहाँ पर नहीं हुई है, ओनली वेटिंग लिस्ट जारी हुई है। तो दो वेटिंग लिस्ट ऑलरेडी आ चुकी है। तीसरे नंबर की वेटिंग लिस्ट यहाँ पर कब जारी होगी? 24 सितंबर को। 24 तारीख को तैयार रहना, आपका रिजल्ट कभी भी जारी हो सकता है। 24 तारीख के दिन 10 बजे के बाद में, रात्रि 10 बजे के बीच में कभी भी आपका रिजल्ट जारी हो सकता है। जैसे रिजल्ट आएगा तुरंत वीडियो बनाकर मैं आपको सूचित कर दूंगा। और हर बार की तरह इस बार भी हम लाइव विद्यार्थियों का जो रिजल्ट है निकालेंगे, यूट्यूब पर लाइव आकर लाइव ही हम रिजल्ट निकालने वाले हैं। तो 24 तारीख को आपका रिजल्ट घोषित होने वाला है, कॉलेजों का अलॉटमेंट होने वाला है। अब दोस्तों आपने जो जो कमेंट किए थे वो मैं कमेंटों का जवाब यहाँ पर देने वाला हूँ। सबसे पहले नंबर का कमेंट जो कि आप बार बार पूछ रहे हैं कि सर अपवर्ड मूवमेंट होगा क्या? देखिए दोस्तों, अपवर्ड मूवमेंट अब की बार नहीं होगा। कोटा ओपन यूनिवर्सिटी ने अपवर्ड मूवमेंट को हटा दिया है, अपवर्ड मूवमेंट नहीं होगा। तीसरी काउंसलिंग भी दोस्तों यहाँ पर नहीं होगी। वैसे एक दो दिन यहाँ पर न्यूज़ के अंदर आया भी था कि थर्ड राउंड काउंसलिंग के दौरान आपको कॉलेज अलॉटमेंट होगा, लेकिन इन्होंने तीसरी वेटिंग लिस्ट को यहाँ पर चुन लिया है PTT VMOU ने, तो तीसरी काउंसलिंग यहाँ पर नहीं हो रही है। और रही बात आपकी कॉलेज चेंज करवाने की, तो कॉलेज चेंज करने का जो प्रोसेस था अपवर्ड मूवमेंट वाला वो इन्होंने हटा दिया है। तो आपके जो मेन मेन कमेंट थे उनके जवाब मैंने यहाँ पर दे दिए हैं। अब दोस्तों 24 तारीख को तैयार रहना, देखते हैं किन किन विद्यार्थियों को यहाँ पर कॉलेज मिलती है। चलिए दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।